So hello and welcome you all I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ आईएमपी शेयर्स के। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट ज़रूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। TATA POWER के साथ वीडियो की हम शुरुआत करेंगे तो स्टॉक में आज मॉर्निंग में ही काफ़ी अच्छे रिटर्न्स देखने को मिले। स्टॉक ने काफ़ी अच्छा हाई भी लगाया, एक गैप अप ओपन हुआ था स्टॉक, उसके बाद अच्छे मोमेंटम रहे ऊपर की ओर के, फिर शेयर सीधा डाउन साइड की ओर आया और जो इसका लेवल था प्रीवियस, जो इसका हाई था प्रीवियस डे का, उसी लेवल पे ये जाकर अगेन इसने सपोर्ट लिया। ठीक है, सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक में अगेन एक बढ़त रही, दो रुपये साठ पैसे तक की रिकवरी बताई, फिर उसके बाद एक गिरावट रही और एट द एंड अगर बात करें तो स्टॉक ने एक रुपये दस पैसे के रिटर्न दिए। ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी नाइन परसेंट के हिसाब से स्टॉक ने थ्री सेवेंटी नाइन रुपीज़ के लेवल पे क्लोजिंग यहाँ पर दी थी। वही अगर बात करें लास्ट फाइव डेज़ की, तो लास्ट फाइव डेज़ में स्टॉक फोर पॉइंट फोर्टी रुपीज़ के अराउंड गिरा और ख़ास तेज़ी बाईस तारीख के बाद यानी कल से देखने को हमें मिल रही है। और वही अगर देखें अब तक स्टॉक बाईस से फरवरी, बाईस फरवरी से लेके तेईस फरवरी तक एक वी शेप रिकवरी के दिखाने के बाद स्टॉक में जो रिटर्न देखने को मिलता है, जो रिकवरी देखने को मिलती है आठ रुपये पैंतालीस पैसे की है, जो काफ़ी अच्छी बात है। और वही अगर देखें इसमें कुछ पॉजिटिव न्यूज़ भी आ रही है जिसकी वजह से स्टॉक कंटिन्यूसली बढ़ रहा है। BluSmart partner with Tata Power shift to hundred percent renewable energy for mobility. तो मोबिलिटी सेक्टर की अगर बात करें तो बिल्कुल यहाँ पर हंड्रेड परसेंट शिफ्ट हो रहे हैं रेन्यूएबल एनर्जी के साथ। और वही अगर देखें BluSmart has partnered with Tata Power to source green energy, green power and achieve zero tail pipe emission in its EV charging infrastructure with 6,000 EVs and 4,000 chargers across 35 super hubs. तो यहाँ पर अगर देखें जो ब्लू स्मार्ट है वो यहाँ पर एक बड़ी पार्टनरशिप कर रहा है TATA POWER के साथ। यहाँ पर अगर देखें ग्रीन एनर्जी को आगे ले जाने के लिए और ज़ीरो टेल पाइप करने के लिए इन्होंने यहाँ पर अगर आप देखोगे लगभग 6000 ईवीज बनाने का यहाँ पर अगर देखें प्लान किया है और 4000 जो चार्जर्स है, जो चार्जिंग स्टेशंस है वो बनाने के काम किया। तो एक बड़ी चीज़ यहाँ पर हमें नज़र आ रही है। और ब्लू स्मार्ट अगर देखें ऑलरेडी काफ़ी हद तक बड़े लेवल पे ईवी फील्ड में जो ईवी है उसमें आगे आ रहा है और इन्होंने हाल ही में TATA POWER के साथ जो ये डील की है इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ेगा। जो एग्रीमेंट है उसके अंडर अगर देखें Blue Smart will source 30 megawatt of capacity from 200 megawatt solar power power plant in the Bikaner district of Rajasthan. तो बिल्कुल 30 मेगावाट से सीधा 200 मेगावाट सोलर पावर प्लांट जो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में उसके अंदर ये एग्रीमेंट के अंदर अंदर है। तो एक बड़ी डील है और सीधा सीधा इम्पैक्ट जो है इसका जो पॉजिटिव इम्पैक्ट हमें देखने को मिल रहा है वो TATA POWER के यहाँ पर हम TATA POWER के ऊपर यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। तो सीधा सा एक बड़ा मोमेंटम शेयर में आ सकता है और ऑलरेडी पिछले छः महीने में स्टॉक काफ़ी हद तक काफ़ी अच्छी रैली बता चुका है और आगे भी आप इसमें पॉजिटिव रह सकते हो। वहीं अगर देखें TATA POWER में और, और कई बड़ी न्यूज़ है, जैसे इसी हफ्ते की मैं न्यूज़ बताता हूँ। इसी हफ्ते काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट्स के ऊपर ऑलरेडी साइन यहाँ पर हो चुका है। Tata Power to set up 2800 megawatt pumped storage project. तो यहाँ पर अगर देखें TATA POWER बिल्कुल सेट है और 2800 मेगावाट के एक पंप स्टोरेज को सेट करने के लिए तो एक बड़ी डील ये भी है। पंद्रह हज़ार करोड़ का एक बड़ा इन्वेस्टमेंट है यह। चीफ एग्जीक्यूटिव जो प्रवीर सिन्हा है उनकी ओर से एक बड़ी यहाँ पर अनाउंसमेंट की गई। तो ये भी कुछ सीधे से यहाँ पर अगर देखा एक बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और सीधा सीधा इम्पैक्ट TATA POWER के ऊपर इसका पड़ने वाला है। और वही अगर देखें हाई वॉल्यूम के साथ शेयर में बाइंग हो रही है, स्टॉक को ख़रीदा जा रहा है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर देखने को हमें मिल जाती हैं। और वही अगर बात कर लें तो TATA POWER में इसमें कुछ नंबर्स भी आए हैं सामने जिसका भी पॉजिटिव इम्पैक्ट बढ़ा है। 21 तारीख को ही ये नंबर आया जिसका सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ रहा है इसमें। सेल्स जो है इनकी ट्वेंटी ट्वेंटी दिसंबर 2023 के तो बिल्कुल अपसाइड की ओर है 3.69% के बिहाफ पर अच्छे नंबर्स नज़र आ रहे हैं। लास्ट ईयर 2022 के दिसंबर की बात करें तो चौदह हज़ार एक सौ उनतीस करोड़ था, वहाँ से बढ़कर सीधा चौदह हज़ार छः सौ इक्यावन करोड़ हो गया, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स नज़र यहाँ पर आ रहे हैं। ये भी एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ है। वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छी तरीके से बढ़ा है। वॉल्यूम की अगर बात की जाए तो 66 लाख के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू स्टॉक में देखने को मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छे नंबर्स हैं। और उसके बाद कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में भी अगर हम देखें तो 100% लोग हैं जो स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं, तो एक अच्छी चीज़ है। तो ये भी कुछ अच्छे पॉइंट्स हैं। अब बारी आती है टाटा इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन की। टाटा इन्वेस्टमेंट ने बिल्कुल इतिहास यहाँ पर रच दिया है। छः हज़ार आठ सौ पचास रुपये का ये स्टॉक है, एक सौ सत्ताईस रुपये चालीस पैसे के अराउंड अगर आप देखोगे तो स्टॉक में यहाँ पर आज गिरावट रही। पहले तो गैप अप हुआ था, फिर उसके बाद एक डंप देखने को मिला, फिर एक पंप देखने को मिला, फिर अगेन एक डंप देखने को मिला, तो अपसाइड डाउन मोमेंटम रहा। बट इतिहास इसने कल ही के दिन अगर देखे काफ़ी बड़े हाइज लगाए। स्टॉक जो है सात हज़ार एक सौ ग्यारह रुपये का फिफ्टी वीक का हाई इसने लगा दिया और यही इसका नया फिफ्टी वीक का हाई है जो कल के दिन लगा था। तो बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बैक टू बैक स्टॉक जो अगर देखा जाए लास्ट फाइव डेज़ में एक हज़ार चौंसठ रुपये के अराउंड तक बढ़ गया है। लास्ट वन मंथ में टू थाउजेंड रुपीज़ तक के रिटर्न है और लास्ट सिक्स मंथ की बात करें तो फोर थाउजेंड रुपीज़। और लास्ट वन ईयर में अगर देखें, लास्ट वन ईयर और सिक्स मंथ के कंपैरिजन किया जाए तो जो खास बढ़त हमें देखने को मिली थी वो चौदह सितंबर के बाद यहाँ पर देखने को मिली, चौदह से पंद्रह सितंबर के बाद, और तब से लेके अब तक स्टॉक कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो TATA POWER में तो पॉजिटिव आप रहो ही रहो, बट जो यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है, टाटा इन्वेस्टमेंट है, वो भी अच्छे रिटर्न दे रहा है, जो काफ़ी बड़ी बात है। तो यहाँ पर ये भी अच्छे नंबर्स देखने को मिलते हैं। तो आगे बढ़ें और TATA POWER के लेवल्स को हम अगर देखें, यहाँ पर डिस्कस करें तो क्या चीज़ें हमें देखने को मिलती है और किन पॉइंट्स के ऊपर हमें फोकस करना चाहिए। स्टॉक में एक फॉल देखने को मिला, एक गिरावट के बाद शेयर अगर देखें, ऑब्वियसली बात है गिरावट आनी ही थी। स्टॉक में यहाँ पर फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न का ब्रेकआउट मिला, ऊपर के हाई को टच करके सडन एक फॉल आया, क्योंकि स्टॉक में ऑलरेडी एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बन रहा था। इस राइजिंग वेज टाइप चैनल में अगर देखें तो ए लेवल जो है एक आईएमपी लेवल था हमारे लिए। इस लेवल के बारे में हमने पहले भी डिस्कशन किया हुआ है कि इस लेवल पे अगर आप देखोगे एक बड़ा फॉल हमने ऑलरेडी देखा है, तो इस लेवल के ब्रेकआउट के बाद ही जो तेज़ी है स्टॉक में आई है, ठीक है। एक वी शेप रिकवरी आई थी यहाँ से और अगेन यहीं पर इसी पॉइंट पे इसने एक वी शेप रिकवरी बताई। तो ये पॉइंट्स हम प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जाकर चेकआउट कर सकते हो। अभी की अगर बात करें तो TATA POWER में एक अच्छी तेज़ी आज भी हमें देखने को मिली। स्टॉक काफ़ी अच्छे रिटर्न देता हुआ नजर आया, बट आज भी ये इस पर्टिकुलर रेंज को ब्रेक नहीं कर पाया। लास्ट ट्रेडिंग सीजन भी इसी रेंज से फॉल आया था और अभी भी अगर देखें इसी रेंज से ये डाउन साइड की ओर आ रहा है, तो ए रेंज ब्रेक होना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें इसी पर्टिकुलर लेवल पे स्टॉक पहले भी साइडवेज रहा है, सपोर्ट यहाँ पर लिए है इसने कई बार, एक head and shoulder type pattern इसने यहीं पर बनाया था, उसी का फॉल स्टॉक में रहा और एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी बनाया। इस पैटर्न के बाद हम पॉजिटिव थे स्टॉक में कि यहाँ से एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बन रहा है तो ब्रेकआउट के बाद एक अच्छी तेज़ी आएगी। एग्जैक्टली वो चीज़ हमने देखी। स्टॉक जो है अच्छे रिटर्न देता हुआ नजर आया, बट ऊपर से अगर देखें इन पॉइंट से पहले फॉल बता चुका था, तो अगेन इसी पॉइंट से फॉल बताया और plus rising wedge type channel का ब्रेकडाउन, तो उसके बाद स्टॉक में और गिरावट रही। तो अभी आगे की स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है, आगे अगर आप देखोगे तो आपको इन पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना चाहिए। ये जो लेवल है एक आईएमपी लेवल है, इसके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक प्रॉपर वेट करो आप ब्रेकआउट का, एक ब्रेकआउट अगर मिलता है तो अच्छे रिटर्न मिलेगा। और साथ ही अगर आप देखोगे तो एक inverted head and shoulder type pattern बन सकता है यहाँ पर और सस्टेन करके स्टॉक जो है सीधा ऊपर की ओर जा सकता है। बट यहाँ पर ब्रेकआउट ये इस ट्रेड लाइन के ब्रेकआउट के साथ साथ ही हमें ऊपर इस पर्टिकुलर ट्रेड लाइन का भी ब्रेकआउट चाहिए, क्योंकि ये रेंज जो है ये भी एक आईएमपी रेंज है और यहाँ पर तो already head and shoulder type pattern का ही ब्रेकआउट मिला है, तो यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा ही सकता है। तो वेट करेंगे आगे इसमें क्या होता है। बोनस शेयर को देख लेते हैं।
पैसालो डिजिटल लिमिटेड की बात करें तो एनबीएफसी फाइनेंस का सेक्टर है और एक सौ इक्यावन रुपये का शेयर है, आज गिरावट रही बट कंपनी दे रही है बोनस। बोनस की अगर बात करें वन इस टू वन का बोनस कंपनी की ओर से दिया जाएगा। एक शेयर के ऊपर एक बोनस का शेयर मिलने वाला है, तो 20 मार्च 2024 से पहले बाय करो तो इसका बेनिफिट आपको मिल जाएगा। तो I hope guys आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करोगे तो इनका एक बार एनालिसिस जरूर करना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में।